लेकिन ऐसी कौन सी सिक्योरिटी टाइट करते हैं हमारे स्मार्टफोन की कि हमें पता ही नहीं चलता, और इतनी भी सिक्योरिटी हमें करनी क्या है <laughs> जो कि हमें फीचर्स नहीं मिल रहे, हमें यहाँ पे इंप्रूवमेंट नहीं मिल रहे। नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करते हैं सैमसंग के लेटेस्ट अगस्त सिक्योरिटी पैच अपडेट के बारे में। तो सैमसंग अपने लगभग बहुत से स्मार्टफोन को अब तक ये अपडेट दे चुका है। ये अपडेट थोड़ी बड़ी होती है, जनरली यहाँ पे 200, 300, 500 एमबी की अपडेट आती है, लेकिन यहाँ पे अपडेट आती है 1200 एमबी, 1800 एमबी, 2 जीबी से ऊपर की अपडेट आपको देखने मिल रही है। तो बहुत से स्मार्टफोन को अपडेट आ चुकी है, लेकिन बहुत से को अभी आना बाकी। तो मेरे पास में अभी तीन स्मार्टफोन जिसको अपडेट आ चुकी है। तो यह है S twenty one F E five G जो कि एक्सिनॉस वाला वेरियंट है, इसमें अपडेट आ चुकी है, मैंने अपडेट ले ली है। और ये मेरे पास में S twenty F E five G जो कि स्नैपड्रैगन वाला वेरिएंट है, स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी फाइव वाला, इसको भी अपडेट आ चुकी है, बड़ी सी अपडेट है। ओके, कौन सी अपडेट आपको आगे भी क्लियर करने वाला हूँ। और ये है Samsung A seventy three five G, तो यहाँ पे भी आपको बड़ी सी अपडेट देखने मिल जाती है। ये स्नैपड्रैगन सेवन सेवेंटी एट जी के ऊपर आपको देखने मिल जाता है। ओके, आवाज़ थोड़ी मेरी खराब है क्योंकि सर्दी हो चुकी है, तो थोड़ा मैनेज कर लेना, तो थोड़ी दिक्कत आ रही है आवाज़ के अंदर बोलने में। तो भाई देखो, ये तीन स्मार्टफोन है, तीनों में आपको बड़ी बड़ी सी अपडेट देखने मिल जाती है। इसमें लगभग 1200 एमबी की, इसमें 1200 एमबी की, इसमें लगभग 2 जीबी के ऊपर की अपडेट है। तो भाई इतनी जब अपडेट आती है तो लगता है कि हाँ कुछ ना कुछ तो नया आया होगा, कुछ ना कुछ तो यहाँ पे चेंज हुआ होगा, या फिर जो इश्यूज है पहले थे वो कहीं ना कहीं फिक्स तो हंड्रेड परसेंट हुए होंगे। अब देखो अपडेट की साइज क्या है, क्या कुछ है, सब कुछ आपको क्लियर करता हूँ, बाद में बात करते हैं इसके ऊपर कि क्या कुछ आया है, क्या कुछ नहीं मिला आपको। ओके, तो सबसे पहले बात हम करते हैं S twenty one F E के बारे में। देखो भाई यहाँ पे मैं सभी का एक रिव्यू कर रहा हूँ एक ही वीडियो के अंदर, क्योंकि देखो हर एक का वीडियो बनाऊंगा तो लगभग तीन वीडियो बन जाएंगे और मुझे टाइम पास करना नहीं आता। आपको पता ही है कि मैं ज़्यादा व्यू के लिए वीडियो नहीं बनाता, मैं जनरली ऐसा सोचता हूँ कि आपको वैल्यू मिले, आपका टाइम बर्बाद ना हो। ओके, तो मैं एक ही वीडियो में सब कुछ यहाँ पे कवर कर रहा हूँ, तो वीडियो थोड़ी बड़ी होगी तो पूरा देख लेना, बाकी आपको सब कुछ क्लियर मैं कर दूंगा। तो बात हम करते हैं सबसे पहले S twenty one F E Exynos वाले वेरिएंट की। तो यहाँ पे जो अपडेट साइज है वो लगभग है ग्यारह सौ बत्तीस एम बी की अपडेट है, ग्यारह सौ बत्तीस पॉइंट उनसठ एम बी की, और सिक्योरिटी पैच लेवल एक अगस्त 2023 है। यहाँ पे सैमसंग ने ऐसे कुछ मेंशन किया नहीं अलग से, बस यहाँ पे लिखा हुआ है कि ओवरऑल स्टेबिलिटी इंप्रूव की गई है और security of your device has been improved, बस ये बात कुछ यहाँ पे सैमसंग बोलता है। बाकी तो यहाँ पे फर्दर इंप्रूवमेंट वगैरह यहाँ पे वो लिखा ही रहता है, हर बार वो लिखते रहता है। ओके, तो इसको हम साइड में करते हैं। अभी हम जाते हैं next S twenty one F E के ऊपर। तो यहाँ पे भी जो अपडेट है वो भी लगभग ऐसी बड़ी अपडेट है। तो इसकी जो साइज है वो लगभग बारह सौ चौरानवे एम बी की है, यानी कि तेरह सौ एम बी की यहाँ पे आपको अपडेट देखने मिलती है, जो कि S twenty one F E से थोड़ी बड़ी अपडेट है। तो इसका भी सिक्योरिटी पैच लेवल एक अगस्त 2023 का ही है। तो ये सभी जो अपडेट है इनमें कॉमन एक बात है कि अगस्त महीने का ही अपडेट है, पीछे आगे पीछे का नहीं है। तो अगस्त महीने का अपडेट है और सभी अपडेट आपको बड़ी देखने मिल जाती है। यहाँ पे आपको सैमसंग ने मेंशन किया है कि device behaviour has been improved, और बस वही कुछ बातें कि भाई स्टेबिलिटी इंप्रूव हो गई, बग फिक्स हो गए, बस वही कुछ बातें यहाँ पे कर दी गई है। बाकी तो यहाँ पे कुछ ऐसे अलग से मेंशन नहीं किया। नेक्स्ट हमारा स्मार्टफोन है Samsung A seventy three five G smartphone, ये देखिए। तो इसमें जो अपडेट है वो लगभग यहाँ पे इक्कीस सौ छब्बीस एमबी की, यानी कि दो जीबी से ऊपर की अपडेट है। इसको लगभग पिछले एक दो महीने से अपडेट आया नहीं था, तो डायरेक्टली इन्होंने अपडेट दे दिया। और यहाँ पे ये भी अपडेट सिक्योरिटी पैच लेवल एक अगस्त 2023 का है। ओके, कॉमन बात तो ये है कि सभी अपडेट जो अगस्त महीने की है, और यहाँ पे तो सबसे बड़ा अपडेट है लगभग इक्कीस सौ छब्बीस एमबी का, दो जीबी के ऊपर का अपडेट है। ओके, तो ये तीनों जो अपडेट है बहुत बड़ी बड़ी अपडेट है। अब देखो यहाँ पे चेंज क्या हुआ, मैं तीनों ही फोन को बिल्कुल डिटेल में टेस्ट किया है। और ये जो अपडेट है ना, इसको लगभग दो तीन दिन पहले आ चुकी है ए तिहत्तर को, और एस ट्वेंटी वन एफ को जो है वो कल आ चुकी थी अपडेट, और एस ट्वेंटी वन एफ को भी दो तीन दिन पहले आ चुकी है। तो मैं सभी को टेस्ट किया है कि भाई डायरेक्टली वीडियो नहीं बनाते, थोड़ा टेस्ट करते हैं, आपको फिर कंप्लीट बताते हैं रिव्यू करके। तो भाई बात हम करें यहाँ पे तीनों ही स्मार्टफोन की, तो देखो इंप्रूवमेंट क्या है। तो भाई देखो यहाँ पे ये जस्ट एक प्लेसिबो इफेक्ट वाली अपडेट मुझे लगती है। तो देखो यहाँ पे इसमें इतना बड़ा जो यहाँ पे अपडेट दिया हुआ है ना, मेरे हिसाब से कुछ भी आपको बड़ा चेंज देखने नहीं मिलता। सही बोल रहा हूँ, सच कड़वा होता है लेकिन बिल्कुल सच होता है। तो ये एक प्लेसिबो इफेक्ट है, जैसे कि आपको बताया जा रहा है कि अपडेट आ रही है, लेकिन आपको लगता है कि हाँ कुछ ना कुछ इंप्रूव तो हुआ है, लेकिन होता कुछ नहीं है। किसी को लगता है कि बैटरी इंप्रूव हो गई, किसी को लगता है कि नहीं बैटरी डाउनग्रेड हो गई, किसी को लगता है कि नहीं कैमरा इंप्रूव हो गया, किसी को लगता है कि हीटिंग कम हो गई, किसी को लगता है बढ़ गई। तो हर एक को अपने यूज़ के अकॉर्डिंग लगते रहता है, लेकिन अपडेट के अंदर कुछ ऐसा नया सा आता नहीं है, बस एक प्लेसिबो इफेक्ट रहता है, आपको बस लगते रहता है। एक्चुअल में सैमसंग इंप्रूवमेंट करता नहीं है। हाँ, यहाँ पे सिक्योरिटी पैच का अपडेट है तो यहाँ पे सिक्योरिटी थोड़ी बहुत तो यहाँ पे इंप्रूव होती है, लेकिन ऐसी कौन सी सिक्योरिटी टाइट करते हैं हमारे स्मार्टफोन की कि हमें पता ही नहीं चलता। और इतने भी सिक्योरिटी हमें करनी क्या है <laughs> जो कि हमें फीचर्स नहीं मिल रहे, हमें यहाँ पे इंप्रूवमेंट नहीं मिल रहे। मैंने अब तक ऐसी कोई अपडेट सैमसंग की नहीं देखी, इतना समय हो चुका है मुझे इनको यूज़ करते हुए कि भाई अलग से ऐसे कुछ यहाँ पे मेंशन किया हुआ कि बैटरी यहाँ पे इंप्रूव हो रही है या फिर हीटिंग यहाँ पे कम हो रही है, ऐसे कुछ भी ये सॉर्ट आउट करते नहीं है। तो वही ये तो सैमसंग का बहुत अजीब गरीब खेल चलते रहता है। अपडेट के नाम पे यहाँ पे बहुत आपको अपडेट बहुत ही फास्ट मिलती है, हर महीने अपडेट मिलती है, ताकि आपको लगे कि हाँ कुछ ना कुछ तो चल रहा है, कुछ ना कुछ तो काम चल रहा है, बट बैक एंड में कुछ काम होता है नहीं एक्चुअल में। अब देखो कि ये सब कुछ खेल है सैमसंग का, लेकिन देखो यहाँ पे आपको क्लियरली बता दूँ तो देखो आप लोग जानना चाहते होंगे कि क्या इसमें ग्रीन लाइन इशू वगैरह है, तो भाई देखो तीनों फोन में कोई भी ग्रीन लाइन ब्लैक व्हाइट कुछ भी इशू नहीं है, आप बिंदास अपडेट कर सकते हो। इन तीनों ही फोन में मेरे हिसाब से मैं जितना इनको यूज़ करूँ, मेरे तीनों ही यूनिट में कोई भी ग्रीन लाइन व्हाइट लाइन कुछ कुछ इशू बिल्कुल भी नहीं है। डिस्प्ले बिल्कुल सही वर्किंग कर रहा है। एस ट्वेंटी एफ हो या फिर एस ट्वेंटी वन एफ हो, एक्सिनोस वाला वेरिएंट या फिर A seventy three five G हो, तीनों में कोई भी ग्रीन लाइन वगैरह कोई इशू आपको देखने नहीं मिलता। तो यहाँ पे एक क्लियर बात है, इसमें कोई इशू नहीं है। और हाँ देखिए हम बात करते हैं बैटरी बैकअप की, <clears throat> तो तीनों ही फोन का बैटरी बैकअप जैसे पहले था वैसे ही है, कोई भी यहाँ पे बड़ा सा इंप्रूवमेंट बिल्कुल ही मुझे देखने नहीं मिला। S twenty one F E Exynos वाला वेरिएंट हो, पाँच साढ़े पाँच घंटे का मिलता है मैक्सिमम स्क्रीन ऑन टाइम, जो पहले था वैसे ही है, कुछ भी यहाँ पे इंप्रूवमेंट नहीं है, ना ही डाउनग्रेड है। ओके, और जो एस ट्वेंटी एफ ई इसका भी बैकअप आपको कम ही देखने मिलता है, तो ये भी लगभग पाँच घंटे का आपको स्क्रीन ऑन टाइम देता है, पाँच साढ़े पाँच छः घंटे का, तो यहाँ पे भी वो सेम ही काम करता है। या तो इवन स्नैपड्रैगन होने के बावजूद आपको बैटरी बैकअप इतना अच्छा देखने नहीं मिलता। ओके, और जो ए सेवेंटी थ्री फाइव जी यहाँ पे बैटरी बड़ी है, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, और यहाँ पे सेवन सेवेंटी एट जी है, तो प्लस इसका बैकअप आपको थोड़ा सा बड़ा देखने मिलता है, यानी कि ये लगभग आपको छः घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम दे देता है। तो यहाँ पे बैकअप आपको सही मिल रहा है, यानी कि जो पहले था वैसे ही मिल रहा है। तो यहाँ पे आपको कोई भी इंप्रूवमेंट देखने नहीं मिलता। बात हम करें हीटिंग की, तो देखो भाई कि जो S twenty one F Exynos वाला वेरिएंट है और जो एस ट्वेंटी एफ है, ये दोनों फोन अच्छे खासे गर्म हो जाते हैं हेवी टास्क में, और वो आज भी वैसे ही होते हैं। इनमें कुछ ऐसे खासा इंप्रूवमेंट नहीं है। वैसे भी क्या है कि अभी चल रहा है बारिश का मौसम और बाहर अभी बारिश का मौसम चल रहा है, ठंडा मौसम चल रहा है, तो ऐसे में आपको हीटिंग का इशू दोनों में बिल्कुल ऐसे ज़्यादा कुछ फर्क नहीं मिलेगा। हाँ, अगर आप हेवी टास्क करते हो, यानी गेमिंग करना हो या फिर कुछ भी एडिटिंग करना हो, तो वहाँ पे आपको फ़ोन थोड़ा बहुत गर्म फील हो जाएगा, लेकिन नॉर्मल टास्क में दोनों फ़ोन इतने गर्म आज के टाइम पे आपको देखने नहीं मिलेंगे। अभी चल रहा है अक्टूबर का महीना, सितंबर अक्टूबर का महीना, तो यहाँ पे ऐसे आपको हीटिंग का इशू देखने नहीं मिलेगा। एक्चुअल में जो इशू समझ में आता है वो होता है गर्मियों के मौसम में ये दोनों फ़ोन जो है वो बिल्कुल बॉम्ब बन जाते हैं, क्योंकि बाहर का तापमान होता है फोर्टी, फोर्टी टू वगैरह, तो ऐसे में सभी फ़ोन गर्म होते हैं तो ये एक्स्ट्रा गर्म हो जाते हैं। अगर आप थोड़ा हेवी टास्क करोगे तो फिर और भी गर्म हो जाते हैं। तो ये आपको गर्मियों के मौसम में पता चलेगा, ऐसे आपको पता नहीं चलने वाला। अभी के मौसम में ये फ़ोन बिल्कुल भी ऐसे हॉट नहीं होते, नॉर्मली चलते हैं, थोड़ा बहुत हल्का फुल्का गर्म होता है, तो कोई ऐसा हीटिंग इशू आपको देखने नहीं मिलता, ना ही S twenty one F E के अंदर, ना ही एस ट्वेंटी एफ ई के अंदर। तो यहाँ पे कोई इशू नहीं है। हेवी टास्क करोगे तो आपको कोई दिक्कत देखने मिलेगी। और जो A seventy three five G है, इसमें सेवन सेवेंटी एट जी होने की वजह से ये ज़्यादा गर्म नहीं होता, ये मिस्टर कूल कूल चिपसेट है, तो आप इसमें हेवी टास्क भी ज़्यादा नहीं कर सकते। जो भी टास्क करोगे यानी कि हो जाते हैं, लेकिन जो भी टास्क करोगे ज़्यादा गर्म नहीं होता है। ओके, तो ये बिल्कुल मीडियम साइड में रहता है, तो ये पहले से इसकी फितरत वैसी है तो ये वैसे रहता है, इसमें कोई ऐसा इशू नहीं है। ओके, तो यहाँ पे बैटरी की बात होगी, हीटिंग की बात होगी। हम बात करते हैं कैमरा की, तो भाई तीनों में मैंने बिल्कुल डिटेल में टेस्ट किया हुआ है। अभी सब कुछ आपको सैंपल नहीं बता सकता हूँ मैं, लेकिन देखो मैं सभी के अंदर फोटो खींच के देखिए, वीडियो रिकॉर्डिंग वगैरह सब कुछ करके देखिए, नो इम्प्रूवमेंट। वीडियो के अंदर साथ में बात हम करें फोटोज़ के अंदर कोई भी इंप्रूवमेंट नहीं है, फ्रंट हो रियर हो कोई भी इंप्रूवमेंट नहीं है। ना ही आपको कोई सेटिंग बढ़ के मिल जाती है, जैसे कि A seventy three five G smartphone है, यहाँ पे आपको U H D sixty F P S नहीं मिलता, तो वहाँ पे वही सेटिंग है, यू एच डी आपको थर्टी एफ पी एस की सेटिंग देखने मिलती है, आपको यहाँ पे U H D sixty F P S की सेटिंग देखने नहीं मिलती। ना कुछ यहाँ पे इंप्रूवमेंट है, ना कुछ यहाँ पे नए फीचर्स ऐड हुए, सेम जैसे था वैसे के वैसे आपको यहाँ पे इनके कैमरा देखने मिलते हैं, ना कोई आपको इंप्रूवमेंट देखने मिलता है कैमरा के क्वालिटी के अंदर। तो यहाँ पे कैमरा भी क्वालिटी भी आपको तीनों ही फोन में सेम जैसे थी वैसे आपको देखने मिलती है। और जैसे एस ट्वेंटी एफ ई का सेल्फी कैमरा पहले से वर्स्ट था, वैसे आज भी आपको वर्स्ट ही देखने मिलता है, इसमें कोई ऐसे फर्क देखने नहीं मिलता। हाँ, ये फोन आज भी कैमरा के लिए बेस्ट स्मार्टफोन है, वीडियो के लिए और फोटोज के लिए भी, लेकिन वो रियर फोटो के लिए, फ्रंट कैमरा इसका फोटोज के लिए इतना बेटर नहीं है। ओके, आपको अगर देखना है डिटेल में तो मैंने सभी का रिव्यू देके रखा हुआ है, सभी स्मार्टफोन का, चैनल को आप चेकआउट कर लेना। ओके, तो कैमरा क्वालिटी में आपको कोई भी ऐसा अलग से फर्क देखने नहीं मिल रहा। अगर आपको लगता हो तो फिर आप डेफिनेटली कमेंट कर सकते हो। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे परफॉर्मेंस की, तो देखो भाई कि जो परफॉर्मेंस वाला पार्ट है वो सॉफ्टवेयर अपडेट से इतना ज़्यादा फिक्स हो नहीं सकता। अगर आपको ज़्यादा कुछ फ़र्क देखना है तो वो आपको वन you आई सिक्स के बाद में ही देखने मिलेगा, वन you आई सिक्स और एंड्रॉयड फोर्टीन के बाद में, तो वो अपडेट आपको बहुत जल्द मिल जाएगा इसी साल के एंडिंग तक के, या फिर अगले साल आपको मिल जाएगी अपडेट जनवरी फरवरी के महीने में। ओके, तो आप उसका वेट कर लेना। अभी तो आप अगर देखो तो एस ट्वेंटी वन एफ ई के अंदर आपको जो प्रॉन्स वाला पार्ट है वो जैसे था वैसे वैसे आपको देखने मिलता है। और बात हम करें यहाँ पे यूआई में लैग जिटर्स वगैरह वो थोड़े कम हुए, उसमें कोई ऐसा इशू नहीं है, वो स्मूथ चल रहा है। फ़ोन में यहाँ पे स्मूथनेस यहाँ पे थोड़ी सी बढ़ चुकी है। और एस ट्वेंटी एफ़ तो डेफिनेटली बहुत ही कमाल का स्मूथ चलता है, कोई दिक्कत नहीं है। एट सिक्सटी फाइव होने की वजह से यहाँ पे बहुत ही कमाल का यहाँ पे देता है आपको परफॉर्मेंस वगैरह, गेमिंग हो या फिर वीडियो एडिटिंग हो, सब कुछ यहाँ पे बहुत ही पावरफुल तरीके से हो जाती है। तो यहाँ पे इसमें कोई इशू था ही नहीं, तो क्या हम बात करते हैं, ओके। तो ये तो बिल्कुल फास्ट चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं आ रही। और बात हम करें यहाँ पे इस फोन की जो कि A seventy three five G, तो यहाँ पे सेवन सेवेंटी एट जी मिलता है, तो ये भी बहुत ही कमाल का चलता है। स्नैपड्रैगन है तो नो दिक्कत, यहाँ पे स्नैपड्रैगन में कोई ऐसे बड़े से इशू आपको देखने नहीं मिलते, एक्सिनोस में आपको ऐसे इशू देखने मिलते हैं, तो इसमें भी आपको कोई भी ऐसा बड़ा सा इशू देखने नहीं मिलता। तो बात हम करें फीचर्स की, तो यहाँ पे फीचर्स भी ऐड हुए नहीं है, जैसे कि वॉइस फोकस वगैरह आपको एस ट्वेंटी वन एफ में देखने नहीं मिलता और ना ही आपको एस ट्वेंटी एफ में देखने मिलता है, तो ये भी आपको यहाँ पे ऐड करके नहीं मिले इस अपडेट के अंदर। और हाँ, जो A seventy three five G इसमें पहले से आपको वॉइस फोकस का फीचर्स देखने मिल जाता है, ओके। तो ये कुछ बातें यहाँ पे मैंने आपको क्लियर क्लियर कर दी। तो भाई देखो, ये जो अपडेट मिली हुई है इसमें इतनी अपडेट यहाँ पे बड़ी क्यों है, तो यहाँ पे सैमसंग के कुछ यहाँ पे सिस्टम ऐप्स होते हैं, जैसे कैमरा एप्लीकेशन हो या फिर बायोमेट्रिक सेंसर वगैरह हो, तो इन सभी ऐप्स को इंटरनली यहाँ पे उनको अपग्रेड करता है, उनको यहाँ पे न्यू अपडेट देता है, तो वहाँ पे साइज थोड़ी बढ़ जाती है। और हो सकता है बैकएंड में कुछ यहाँ पे सिक्योरिटी से लेकर के कुछ इंप्रूवमेंट की वजह से यहाँ पे और थोड़ी अपडेट बढ़ जाती होगी, लेकिन यहाँ पे ऐसे अलग से कुछ भी आपको नया सा देखने नहीं मिला। मैंने आपको कंप्लीटली बताया और मेरा एक्सपीरियंस, मैंने तीनों फोन को यूज किया डिटेल तरीके से। अगर आपके पास में तीनों ही स्मार्टफोन है तो आप अपडेट को ले सकते हो। कुछ भी आपको ऐसे अलग से इशू या फिर बग तो आपको बिल्कुल भी देखने नहीं मिलते, यानी बग तो नहीं है, बग्स तो बिल्कुल आपको नहीं मिलते, लेकिन क्या है ना कि इंप्रूवमेंट नहीं है, यानी कि कुछ नए फीचर्स नहीं है, कुछ नया इंप्रूवमेंट नहीं है, और ना ही कुछ ऐसे इश्यूज थे जैसे कि हीटिंग का इशू हो वो सॉल्व हुआ नहीं है एस ट्वेंटी वन एफ के अंदर या फिर एस ट्वेंटी एफ के अंदर, वो जैसा था पहले वैसे के वैसी है। और जिन लोगों को लगता है कि उनका फोन अभी कम गर्म हो रहा है, तो देखो भाई कि अभी वो टाइम है ही नहीं कि फोन गर्म हो, ओके। तो आपका फ़ोन कम ही गर्म होगा, आपको प्लेसिबो इफेक्ट जैसा कुछ आपको फील हो रहा है तो आप अपने दिमाग से निकाल दो, ओके। आपको गर्मी में सब कुछ बातें पता चल जाती है। वैसे भी अगर नॉर्मल टास्क करते हो तो वैसे भी ये फ़ोन गर्म होते नहीं है, हेवी टास्क करोगे तभी, तभी ये फ़ोन गर्म होते हैं, ओके। और बात हम करें बैटरी की, तो देखो बैटरी बैकअप भी आपको यहाँ पे इंप्रूवमेंट देखने नहीं मिलती, तो वो भी यहाँ पे एक इशू है। तो भाई देखो इंप्रूवमेंट तो कुछ भी हुआ नहीं है, लेकिन अपडेट तो आते रहती है, आप बिल्कुल अपडेट कर सकते हो, लेकिन आप बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट मत करना। इतने तो आज के वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।